Hello students, welcome to the channel English with Ansh. मैं हूं अंश। आज हम एक टॉपिक पर डिस्कस करेंगे जिसका नाम है application for job. Application for job including CV या रिज्यूम, सीवी या रिज्यूमे की बात है। तो देखो, कोई भी जॉब है उसकी वैकेंसी है तो अपने को उसके लिए एप्लीकेशन तैयार करनी है, ठीक है। तो क्वेश्चन आता है, आपके क्वेश्चन में ही आपको डिटेल्स दे दी जाती है अधिकतर, ठीक है। तो हम भी एक क्वेश्चन करते हैं और आपको मैं समझा दूंगा किस तरह से क्या करना है। तो हम एक एप्लीकेशन करने जा रहे हैं, किसके, किसकी पोस्ट के लिए, application for the post of software engineer. देखो सॉफ्टवेयर इंजीनियर जो पोस्ट होती है ना भाई, उसके लिए करने जा रहे हैं। तो एक बार मैं आपको समझाता हूँ कि देखो इसका जो फॉर्मेट है ना वो कोई जटिल नहीं है, हार्ड नहीं है। देखो वही जो आप लेटर टू एडिटर में फॉर्मेट लिख रहे हो ना, पहले खुद का एड्रेस, फिर डेट, फिर गैप देके, तो इसमें भी आपको इसी तरह करना और कुछ नहीं है। सब्जेक्ट में आपको जो जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो वो लिखनी है, फिर सर, फिर एक लाइन जो ये, ये है ना, ये आपको हर एप्लीकेशन में लिख सकते हो। जो भी आप किसी भी पोस्ट के लिए दे रहे हो एप्लीकेशन, उसमें आप ये लाइन लिख सकते हो। मैं आपको बताऊंगा अभी। तो देखो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपना जो एड्रेस है वो मेंशन कर देना, फिर लाइन छोड़ देनी, फिर डेट लिखनी है, फिर लाइन छोड़ देनी, फिर जिनको लिख रहे हैं, जिस अथॉरिटी को लिख रहे हैं। तो क्वेश्चन देखो, यू आर सुरेश या सारिका, ठीक है, living in Kota and pursuing MBA, okay, write a letter to the CEO, ठीक है, CEO Oracle India private limited Surat. ये कोई संस्था है भाई, इंस्टीट्यूट है। देखो देखो write a letter to the CEO Oracle India private limited Surat, applying for the post of a software engineer, giving your resume. तो ऐसे क्वेश्चन आ जाए तो क्वेश्चन में मैंने आपको कह दिया कि आपका जब एप्लीकेशन फॉर जॉब आएगा तो आपके क्वेश्चन में मेंशन होगी चीज़ें कि भाई आपको क्या, खुद कौन हो आप, ठीक है, आपका नाम मेंशन होगा। अगर नहीं मेंशन हो अगर नाम आपका तो आप खुद का नाम दे सकते हैं, कुछ जो भी आपको अच्छा लगे वो नाम दे सकते हो आप, ठीक है। मगर जिनको लिखना है ना कि मतलब इस पोस्ट के लिए है, मतलब जिनको लिखना वो ज़रूर मेंशन आती है, अधिकतर आती है, ठीक है। तो देखिए अपना एड्रेस हो गया 125 विज्ञान नगर कोटा। देखो कहा ना, यू आर सारिका, ए, सारिका और सुरेश लिविंग इन कोटा, जो भी खुद का एड्रेस हो गया, फिर डेट हो गई, अच्छे से लिखना डेट टेंथ अक्टूबर पूरा, फिर 2022, फिर लाइन छोड़ के द सी, किसको लिखना है अपन, देखो write a letter to the CEO. तो पोस्ट क्या हुई भाई अगले के बंदे की, सीईओ है वो, तो द सीईओ, जैसे आप यहाँ पर the editor लिखते थे, ठीक है, समझ आ गया आपको। तो The CEO. अब देखो संस्था वाली वही चीज़, जैसे आप प्रिंसिपल लिखते हो यहाँ पर, फिर अपने स्कूल का नाम लिखते हो, उसी तरह संस्था कौन सी है, ओरेटर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, ये हो गई। और कहाँ पर है, सूरत, तो ये सूरत समझ आ गया होगा आपको। और फिर आपको गैप छोड़ देना है, फिर आपको आपका आपका सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है, देखो application for the post of software engineer, ठीक है, फिर लाइन छोड़ देना, फिर सर, फिर नीचे से स्टार्ट करना लिखना अच्छे से, यहाँ से बीच में से नहीं लिखना, नीचे से, सर के नीचे से लिखना स्टार्ट करना। सर लिख दिया या डियर सर लिख दो, एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोमा मत लगाना, लेकिन कोमा नहीं लगेगा। अब देखो ये जो लाइन है आप ये हर एप्लीकेशन में लिख सकते हो, किसी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आप ये जो लाइन है ना ये सब लिख, ये सब में लिख सकते हो। देखो क्या, with reference to your advertisement which is published in the Times of India, ठीक है, जो भाई अगलों ने ये एक एडवर्टीजमेंट निकाला था, किस एग्जाम, ए, किस पेपर में, किसमें पब्लिश था वो, टाइम्स ऑफ इंडिया में, ठीक है। डेटेड ऑन, अब डेट उसके अकॉर्डिंग लिख देना आप, जैसे seventh October 2022। I would like to apply for the same post, I would, I would like to apply for the same, ये जो लाइन है ये आप सब में लिखोगे, ठीक है। सब जो एप्लीकेशन किसी भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसमें ये आएगी, सर के नीचे जो सर है ना, डियर सर, उसके नीचे ये लाइन आ जाएगी, ओके। तो with reference to your advertisement which is published in the Times of India dated on 7th October 2022, I would like to apply for the same post, ठीक है। यहाँ फुल स्टॉप लगा दिया, नीचे से लिखना, आप लाइन मत छोड़ना, यहाँ लिख दिया इतना, अब उसके नीचे से लिखना प्रेजेंट। अब देखो अगला क्या, अभी इसमें मैं आपको पहले एक बार बता देता हूँ। देखो presently I am pursuing, pursuing my M B A from M I T university Jaipur, ठीक है। अब आपको ये तो लिख देना, फिर उसके बाद अपने थोड़ी सी विशेषताएं बतानी है। सेकंड पैरा में आपको विशेषताएं बतानी है, आप में क्या क्या क्वालिटीज है, ठीक है। तो जैसे presently I am pursuing my M B A from M I T, M I T university Jaipur, I am a smart, confident and hard working man of 23 years with pleasing personality, सीधी सी बात, ठीक है। I assure you of my best services, ठीक है। I am the, ये लाइन आप सब में लिख सकते हो। I am the suitable candidate for this post, I am the suitable candidate for this post, और ये भी लिख सकते हो I will do my best, ठीक है, I will do my best, ठीक है, I will do my best for your satisfaction भी लिख सकते हो आप आगे, ठीक है। तो देखो ये फिर ये लिख देना आप, यहाँ तक हो गया, फिर थोड़ा सा गैप देके लाइन मत छोड़ना, उस ये खत्म होते ही नीचे आ जाना, फिर लिखना I am enclosing my CV या resume, okay, along with this application I look forward for your positive response. अब आप सोच रहे हो कि अपन ने एप्लीकेशन फॉर पोस्ट तो दे दिया, अपन ने एक्सपीरियंस नहीं बताया अपना, अपन वो और कुछ नहीं बता पा रहे। देखो भाई क्वेश्चन में क्या है, You in Kota and pursuing MBA बंदा एमबीए खुद कर रहा है। अगर ये रिसेंटली कोई जॉब में होता तब अपन बता सकते कि ये लिख सकता I have three years या फोर इयर्स एक्सपीरियंस है ना? और रिसेंटली I am working जो भी है तो आप वो रेप्यूटेटेड इंस्टीट्यूट लिख सकते हैं। देखो, सीधी सी बात क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपन ने आंसर कराई है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैं आपको बता दूँ, ठीक है? और अगर ऐसे ही होता कि भाई अगला क्वेश्चन में दे दिया कि आपको सीधे ही पोस्ट करना, अगर परस्यूइंग एमबीए नहीं आ रहा, अगले ने सारी डिग्री ले रखी है, ठीक है तो वो लिख देगा कि पहले भाई मैं बीच में लिखनी नहीं चीज़, देखो पहले मैं एक रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट में काम कर रहा था, मुझे थ्री थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस है, ठीक है, और मैं मेरे काम के प्रति बहुत निष्ठावान हूँ, सारी ये जो मैंने क्या कहा, विशेषताएँ लिखनी है सेकंड पैरा में, ठीक है, अपनी विशेषता है I am good in my work और ऐसे ऐसे सारी चीज़ें लिख देनी है, मतलब विशेषताएँ खुद की, जिससे अगला इंप्रेस होए। सीधी सी बात है, एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट, ठीक है। तो फिर फिर thank you yours faithfully, your faithfully, ठीक है, your faithfully नाम आ जाएगा you are Suresh, तो ठीक है सुरेश। तो और आप ये भी लिख सकते हो नीचे, इसके बाद में एक लाइन छोड़ के लिख सकते हो इनक्लोज्ड सीवी या रिज्यूम, ठीक है। ये एक पेज में हो जाएगा आपका, एक पेज में हो गया। फिर नेक्स्ट पेज में आपको क्या करना है, देखो नेक्स्ट पेज का मैटर है ये, यहाँ ये इसके ऐसे बराबर में नहीं करना है, ये एक पेज का मैटर है, ये दूसरे पेज का मैटर है, ठीक है। ये एक पेज कंप्लीट हुआ, फिर देखो फिर आपको सीवी और रिज्यूम अपना लिखना है, ठीक है। और इसमें क्या लिखना है, देखो मैं बताऊं क्या क्या है। वो नेम अपना सुरेश, फादर्स नेम, आप कुछ मेरी बस बेसिक बात समझना और सुंदर लिखना, ये जो रिज्यूम बनाओगे ना अच्छा तैयार करना, ठीक है। जैसे नेम लिख रहे हो तो आपको ऐसे डैश नहीं करना है, ठीक है, आपको ऐसे इस तरीके से करना है और फिर नाम लिखना है सुरेश ऐसे, ठीक है। फिर आप जैसे फादर्स नेम है जो भी है, तो फिर भी फिर आपको डैश नहीं करना, मतलब सुंदर वे में लिखना है ऐसे इस तरीके से, और ये बराबर होनी चाहिए, अच्छा लगे। समझ आ रही है आपको ये बात? इस तरीके से करना आपको सीवी और रिज्यूम है ना जो अपना, वो इस तरह से ही यार ये तैयार करना है। देखो नेम जो भी है आपका वो लिख दिया, फादर्स नेम, और यहाँ पर आप फादर्स का ऑक्यूपेशन भी बता सकते हो भाई कि, कि प्रोफेशन, कि वो क्या काम करते हैं, मदर है उनका नाम लिख दिया, फिर उनका प्रोफेशन बता सकते हो आप, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ अपनी लिख दो, जेंडर लिख दो, नेशनलिटी इंडियन, मैरिटल स्टेटस अगर मैरिड हो तो मैरिड लिखो, अनमैरिड हो तो अनमैरिड लिखो, और परमानेंट एड्रेस जो भी है वो लिखो, कॉन्टैक्ट नंबर अपना बता दो, ईमेल आईडी बता दीजिए, हॉबी और इंटरेस्ट बता दीजिए आपका किस किस चीज़ में इंटरेस्ट है, हॉबीज़ है आपकी, और एक्सपेक्टेड सैलरी बता दो कि भाई मैं इतनी तनख्वाह लूँगा, सीधी सी बात, ठीक है ना। तो फिर इसको ये वाली जो फिर ये तो आपके ऊपर सीवी तो बहुत इजी है। सीवी में खुद का पर्सनल ये बायोडाटा होता है ना, और कुछ नहीं है। खुद का नाम लिख देना, ठीक है? फिर आपकी एज लिख देना, आपके फादर का नाम लिख देना, आपके फादर का ऑक्यूपेशन या प्रोफेशन जो भी है वो वो लिख देना, मदर उनका जो ऑक्यूपेशन है वो आपकी हॉबीज़ लिख दीजिए, ठीक है? आप जेंडर, आप मेल हैं फीमेल है, वो लिखिए, ठीक है? नेशनलिटी आप इंडियन है, मैरिड है अनमेरिड है, वो लिखिए। तो ये तो बेसिक सी बातें हैं, ये तो आती भी होगी आपको, ठीक है ना? तो मगर मेन बात है अरेंज करके लिखना, ठीक है? अरेंज सीक्वेंस से लिखना, सीक्वेंस से लिखना। और मैंने बताया ना आपको ऐसे डैश नहीं करनी, ऐसे डॉट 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 और खुला खुला लिखना, बड़े पूरा पूरे पेज का यूज करना अच्छे से, ठीक है? तो एक्सपेक्ट। और फिर देखो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन हो ना जो भी आपके, तो आप उनको ऐसे एक टेबल में बना सकते हो, एक सारणी में बना सकते हो। जैसे एजुकेशन, एजुकेशन है ये, फिर जिस भी स्कूल से इंस्टीट्यूशन या बोर्ड या कॉलेज जो भी है, और ईयर कौन सी ईयर में वो ऑब्टेन कितने प्रतिशत प्राप्त करे, ओके। तो जैसे सेकंड, तो वही चीज़ है सेकेंडरी का, जैसे सेकेंडरी करी एजुकेशन हमारी सेकेंडरी कर चुके हैं हम, इस B S C R board से कर चुके हैं अजमेर, ठीक है, 2011 में कर चुके हैं और 89.66% आए थे। इस तरीके से समझ रहे हैं ना आप। तो सीनियर सेकेंडरी अपन ने इसी बोर्ड से करी 2013 में करी और 92 परसेंटेज कुछ आए, ओके। बीटेक हमने यहाँ से करी भाई, इस ईयर में करी, इतने मार्क्स आए। एमबीए हम यहाँ से कर रहे हैं रनिंग, ठीक है ना, और आगे अभी हुई नहीं है। तो समझ रहे हो ना आप मैं कहना क्या चाह रहा हूँ? मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि आपको भाई अच्छे से करना है। ये वाली चीज़ तो वही वाली जनरली अपन करते हैं, ये तो आपको सबको ध्यान है, पहले खुद का एड्रेस, फिर डेट, लाइन छोड़ के फिर डेट, फिर लाइन छोड़ के अगला जिसको अपन लिख रहे हैं, जिसको लिख रहे हैं, जिसको दे रहे हैं, और आपके क्वेश्चन में मेंशन होगा, ठीक है। दुविधा की बात नहीं, इसके लिए टेंशन फ्री रहो, आपकी क्वेश्चन में मेंशन नहीं होगा, क्वेश्चन में अधिकांश मेंशन होता है, ठीक है। और, और, और तो और क्वेश्चन में तो ये भी मेंशन होता है क्या कि इस न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट आया, जैसे अपन ने तो यहाँ पर टाइम्स ऑफ इंडिया अपने मन से ही ले लिया, और अगर नहीं आए ना अगर, तो आप जो भी आपको न्यूज़पेपर के नाम याद है ना वो लिख दीजिए। सीधी सी बात है, मैं आपको सरल सरल बातें बता रहा हूँ, कोई भी गलत नहीं करेगा। ये वाली चीज़ हो गई, और ये लाइन आप सब में लिख सकते हैं with reference to your advertisement which is publish in the Times of India, जो भी है ये वाली लाइन है ना आपको हर में लिख सकते हो। नीचे वाली जो लाइन है, अब जैसे post of the English teacher हो तो वो आपको मैं अभी नेक्स्ट करवा देता हूँ, जिससे एक कंफ्यूजन आपका ये है ना कि एक्सपीरियंस वाला और क्या क्या क्वालिफिकेशन जो भी है वो मैं आपको इंग्लिश टीचर पे एक पोस्ट करवा देता हूँ। देखो ये तो अपन ने कर ली सॉफ्टवेयर इंजीनियर पे, होप करता हूँ आपको समझ आ गया होगा, ओके, समझ आ गई होगी। मैं होप करता हूँ कि, कि इस तरीके से, और जो सीवी है वो अगले पेज में, ये नहीं आप दोनों में एक में, ये एक पेज का मैटर है, ये एक पेज का मैटर है, ठीक है। तो सीवी आपको अच्छे से अरेंज करके लिखना है और with the help of scale आपको जो क्वालिफिकेशन है वो अच्छे से करनी है, कवर करनी है। और आप ये तो इनमें तो माहिर हो ही यार, आप मेरा नाम ये है, मेरे फादर का नाम ये है, मेरे फादर ये करते हैं, मदर ये है, मेरी date of date of birth ये है, जेंडर ये है, नेशनलिटी है, मैरिटल स्टेटस में मैरिड हूँ अनमेरिड हूँ, आपको पता ही होगा, है ना। तो एड्रेस लिख देना, कॉन्टैक्ट नंबर, ईमेल आईडी देते रहते हो आप तो, ठीक है ना। तो इस तरीके से अच्छे से वेल अरेंज करके लिखना है। तो हम एक पोस्ट और कर लेते हैं, जैसे post for the English teacher, apply for the post of English teacher पे भी कर लेते हैं। और फिर मैं आपको एंड में कुछ सेलेक्टेड टॉपिक्स बता दूंगा कि आप इन टॉपिक्स पर जो एप्लीकेशन फॉर जॉब है ना, वो अधिकतर प्रीवियसली अपने बोर्ड एग्जाम्स में पूछी गई है, ठीक है। तो मैं आपको वो सेलेक्टेड जो टॉपिक्स हैं वो भी बता दूंगा, ओके। तो बने रहिए वीडियो के साथ। हाँ तो चलिए अब हम आगे चलते हैं। देखो जैसे मैंने आपको बताया था ना, अब एक क्वेश्चन दूसरा है, जैसे government senior secondary school Jaipur requires guest faculty to teach English, ठीक है ना। You are and post graduate in English with B Ed and eligible candidate for the post mention, draft an application with your CV. सीधी सी बात है, देखो अब इसमें संस्था का नाम दे दिया गया है, न्यूज़पेपर का नाम नहीं दिया गया, मगर आप अपने इच्छा से लिख सकते हो, ठीक है। आपका एड्रेस नहीं दिया गया, मगर आप अपनी इच्छा से लिख सकते हो। तो जैसे आप ऑफिशियल लेटर्स में लिखते थे, एडिटर लेटर टू एडिटर में लिखते थे, उसी तरह आप अपना एड्रेस लिखिए पहले, ठीक है, वार्ड नंबर, फिर आपका जहाँ रहते हो जिस गली मोहल्ले जो भी, और फिर जिस डिस्ट्रिक्ट में रहते हो, लाइन छोड़ी, डेट लगाई अच्छे से। फिर देखो the principal government senior secondary school Jaipur, ठीक है, government senior secondary school Jaipur. अब देखो सब्जेक्ट क्या, apply for the post of English teacher. अब सर के बाद आपको मैंने बताया था ये जो लाइन है ये हर एप्लीकेशन में आएगी, जैसे with reference to your advertisement which is published in the in the the Hindu. The Hindu समझते हो क्या होता है, आपको ध्यान है, न्यूज़पेपर का नाम है ना the Hindu, dated on seventh seventh October 2022। I would like I would like apply for the same post, सीधी सी बात। अब ये पैरा हुआ, अब आपको जिस नीचे वाले पैरा में खुद की विशेषताएं बतानी है, सीधी सी बात है, सेंटेंस में करना तो आता होगा ना आपको, थोड़ा थोड़ा ट्वेल्थ क्लास में हो आता ही होगा। अब जैसे आपको सीधा लिखना, फिर at present I am giving my services in a reputed institute, ठीक है, सीधे सीधे सेंटेंसेज हैं। I have a good communication skill, I have a lot of experience in the field of teaching as well as I have a great command over my subject, सीधी सी बात। I am sincere and honest towards my work, I have passed MA and B.Ed with excellent marks. I have 8 years experience. I will do my best, I will do my level best for your satisfaction, ठीक है। और ये वाली लाइन आप हर में लिख सकते हो। I am enclosing my CV और resume along with this application, ठीक है। I look forward for your positive response, ठीक है। Thank you yours faithfully, नाम लिख दो। सीधी सी बात है, आपको ऑफिशियल लेटर्स और जो लेटर टू the editor लिखते थे उसी तरह लिखना है, और आपको ये चीज़ मेंशन होगी, बेफिक्र रहे। आपको ये जो लाइन है ना शुरुआत वाली, ये याद करनी है, क्योंकि ये याद कर ली फिर आप हर एप्लीकेशन जो भी अप्लाई कोई भी पोस्ट हो उसके लिए कर सकते हैं तैयार, ठीक है ना। ये वाली चीज़ तैयार रखो, बीच का मैटर आप जरूर कर दोगे, एंड में फैसफुली आता है, ध्यान रखना। और सीवी क्या है, फिर अगले पेज का मैटर है भाई, अगले पेज का मैटर क्या होता है, सीवी। तो अब सीवी में आप अपना नेम लिखिए, ठीक है, फादर्स नेम उनका प्रोफेशन लिखिए, मदर नेम उनका प्रोफेशन लिखिए। ये तो आप माहिर हो, इनमें तो आप अच्छे से कर ही दोगे, ये चीज़ तो याद करवाने की भी जरूरत नहीं है, इसमें सबसे ज़्यादा नंबर आ सकते हैं आपके, ठीक है। और आता है एग्जाम में हंड्रेड परसेंट। देखो डेट ऑफ बर्थ लगा दीजिए, जेंडर लगा दीजिए, ये चीज़ याद करने की जरूरत ही नहीं कि मेरे को ये अब जेंडर याद करूँ क्या मेरा, ऐसे नहीं, ठीक है ना। नेशनलिटी लगा दीजिए, मैरिटल स्टेटस लगा दीजिए, हॉबीज़ अपनी क्या क्या हॉबीज़ हैं आपको सब लिखिए, ठीक है। एक्सपीरियंस बताइए, एट इयर्स एक्सपीरियंस आपको इस फील्ड में, एक्सपेक्टेड सैलरी आपको भाई इतनी तनख्वाह चाहिए, रेफरेंस किसी आप अच्छे प्रतिष्ठित आदमी को जानते हो तो, कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए, अपना ईमेल आईडी दीजिए, अपनी रेजिडेंशियल एरिया जहाँ पर रहते हैं आप वो दीजिए, और फिर एजुकेशन और क्वालिफिकेशन, जो जो आपकी एजुकेशन की मैंने टेंथ कर रखी इतने परसेंटेज से, ट्वेल्थ कर रखी इतने परसेंटेज से, मैंने मेरी बीए करी इस सब्जेक्ट से, और मैंने बीएड और एमए इंग्लिश में कर रखा है, ये वाली चीज़ें आप क्वालिफिकेशन आराम से दे सकते हो, इसमें कोई दुविधा है नहीं, ठीक है ना। तो ये हुए अपने, मैंने आपको दो एग्जाम्पल्स करवा दिए हैं भाई, किसके एग्जाम्पल्स करवाए हैं, एप्लीकेशन फॉर ये, हाँ application for job, job application कहते हैं इन्हें, ठीक है। पहले तो एप्लीकेशन होती है और फिर इधर जो ऑफिशियल और editor, letter to the editor ना, उसी से रिलेटेड चीज़ें और कुछ नहीं है। इसमें एक नई चीज़ है बस सीवी, और ये आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, आपको पहले से ही याद होता है, ठीक है। इसमें कंफ्यूजिंग बस ये चीज़ याद रखोगे, शुरुआत वाले सर के नीचे जो सर है ना, सर के नीचे से जो स्टार्ट कर दूंगा विद रेफरेंस, ठीक है, to your advertisement which is published in कोई भी न्यूज़पेपर लिखना, अगर न्यूज़पेपर का नाम आए तो वो लिखना, ठीक है, और अगर नहीं आए तो अपनी इच्छा से लिख सकते हैं। तो ओके, समझ आ गया होगा, मैं होप करता हूँ आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। तो अब मैं आपको कुछ और, जैसे आप कर सकते हो एलडीसी की post, apply for the post of LDC clerk पे, ठीक है ना, और टीचर की किसी से भी रिलेटेड, जैसे इंग्लिश टीचर है, फिजिक्स टीचर है, बायोलॉजी टीचर है, कोई भी टीचर है, तो आप इसी तरह कर सकते हो, ठीक है ना। तो कोई दुविधा नहीं है, और आप है ना आराम से एक बार फिर आपकी जो आपके टीचर से भी कंसल्ट कीजिए, और आपकी जो गाइड बुक्स है ना जो आप पढ़ते हो घर पे, उनमें भी अच्छे से पढ़िए, अच्छे से पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बहुत मैंने आपके फॉर्मल लेटर कंप्लीट करा रखा है, इनफॉर्मल कंप्लीट करा रखा है इसी चैनल पे, और letters to the editor complete करा रखा है, देख सकते हैं आप फुल ओके। और ये अपन ने आज इस वीडियो लेक्चर में एप्लीकेशन फॉर जॉब डिस्कस करी, इसमें नया कुछ नहीं, इसमें नई एक चीज़ है सिर्फ सीवी, ये अगले पेज में आता है, ठीक है। इसको बस ये अच्छे से वेल अरेंज्ड होना चाहिए, सुंदर दिखना चाहिए, ठीक है, काटा पीटी नहीं होनी चाहिए, बस इतना ही है। तो अब आपको क्या करना है, इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अब अपने साथियों के साथ इसे ज़रूर शेयर करें। आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट होना इंग्लिश से रिलेटेड, आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरे सोशल साइट्स की आईडीज़ हैं, आप वहाँ से मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप कमेंट बॉक्स में भी कोई, आपको कोई प्रॉब्लम है you can ask, comment box में भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है अपनी क्लास ट्वेल्थ की, वेल अरेंज्ड है, अच्छे से सारे चैप्टर्स करवा रखे हैं आपके, ठीक है। तो आप वहाँ से आपकी, आपकी टेक्स्ट बुक्स पढ़ सकते हैं। कोई भी डाउट हो you can message मी, ठीक है। मैं मिलूंगा आपसे फिर एक नए टॉपिक के साथ, बने रहिए मेरे साथ। Thank you very much.